वेलकुम तो माई चैनल और आज हम वेक्टर्स के कभी कर वीजन को डिसकस करेंगे अब जैसे यहाँ पर कंटीनिव है ठीक है अब बचे हुए पुइंटों को भी डिसकस कर लेती है जैसे लास्ट पार्ट में हम स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट की बात कर रहे थी सही है और जो टाइप है ठीक है अब वैसे देखा जाए तो सलिबस में आपके पास यह टाइप बचेगी ठीक है लेकिन एक स्पेशल टाइप का अन्मेरिकल यहां से बनता है लेकिन उससे पहले चलो कुछ और बात आपके साथ डिसकस कर लेते हैं तो मतल देखो जब लास्ट प्रोड़क्ट है वो किसको रिपरजेंट करता है यह तो बात डिसकस हो चुगी था ना किसको रिपरजेंट करेगा वोल्यूम ओफे पैरलेलो पाइप अब इस चेज की भी कुछ स्पेशल बाते होती है या फिर को आप स्पेशल कंडिशन कह सकते हो केस कह सकते हो वह आपक चलो आमने मतलब जो परललो पाइपटे है na वोल्यूम को विमाल लिया सही है एक ही यही पर एक इसी की टाइप कह सकते हैं या फिर केस का ऊची जाएगी है आपके पास टेटरा है ड्रॉन ठेटरा है ड्रॉन और उसका मतलब होता है कि उसका भी बात होई है, पहले तो वो पता होना चाहिए आपको कि जो टेटरा है, जैसे नाम में लिखा होता है, टेटरा का मतलब च्यार, मतलब उसके अंदर च्यार वर्टेक्स है, च्यार फेस होंगे, ठीक है न, इस तरी की बाते मतलब इस जमेटरी की बारे में सीखना हो, तो मतलब वेक्टर की जो प्लिन लिस्ट है, वहाँ से आप ये चीज़ चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा, सही है, तो टेटरा एडरोन में भी आप यही बात होगी, कि वोल्यूम निकालना होता है, ठीक है न, मतलब वोल्यूम ओफ ये टेटरा एडरोन, तो उसका फ फिर इसके बाद एक और स्पेशल कंडिशन होते हैं, मतलब कुछ ही यहाँ पर स्पेशल बात हैं, इस कंसेप्ट में स्केलर ट्रिपल प्रोड़क्ट, यहाँ पर नुमेरिकल्स में एक कंडिशन, चलो एक बात नुमेरिकल्स के हिसाब से देख लो आप, ठीक है न, नुमे प्रजेंट कर रहा था, एरिया, वो फिर पेरलेलोग्राम, आप जो यह एक वीक रिवीजन वाली प्लेलिस्ट है, पार्ट नंबर में भी फोर था, वहाँ पर चेक कर लेना इस बात को, सही है, तो यहाँ पर पर परलेलोपाइब्ट, तो यहाँ पर जैसे एक बात बताई क्या कि दो एडजेसेंट साइड सोनी चीए, इसमें दो एडजेसेंट साइड सोनी चीए, तो यहीं पर पैरलेलोपाइब्ट में समझ जाना तबी कि आपके पास तीन होनी चीए, काम की बात ही यह, तीन एडजेसेंट साइड सोनी चीए, ठीक है ना, या फिर को आप इसका मतलब पता क्या होता है तीन वेक्टर कहे दो simply और ये तीन ही क्यों काम की बात ही ये तीन ही क्यों क्यों कि देखो एक बात बताई थी last part में क्या देखो यहाँ पर दो ही क्यों इस तरीके से आपने आप सोचोगे तो सबसे best है मतलब एक simple बात बताई थी कि area को आपके द्वाप की दो distance की multiply होगी simple बात है यह तो simple logic है साथ में कुछ constant हो सकता है सही इतना तो आपको बता है तो मतलब है parallelogram में area निकलता है area होता है 2D का मतलब 2D वो आपके उपर वो इन चीजों कैसे relate कर रहे हो parallelogram भी 2D shape है इसकी सही है लेकिन volume में 3 distance की multiply आती है तो इसलिए 3 side होननी भी चीए इसको आप यह भी कह सकते हो कि 3 axis होंगी तब ही 3 distance होंगी अपने अपने word है यह best है जीतना सोचोगे उतना यह अच्छा भी लगेगा और आसान भी लगेगा तो इस तरीके से सही है तो अब जैसे आपको यह बताया कि 3 adjacent sides होनी चीए इस चीज का simple मतलब जैसे paralleloped वैसे देखा जाए जो आपकी यह paralleloped है जैसे 6 parallelogram है ठीक है ना इस तरीके से इसकी जमेट्री थी वो एक बार आप जरू चेक कर लेना सही अगर जमेट्री के इसाब से चलोगे तो सबसे आसान तरीक करेगा तो इस तरीके से अब यहाँ पर numericals में पता क्या मिलेगा आपको यह word मिलेगा direct कि co-planar से ओकरो देख लेना अब है अब तक जो सीखा वो तो इस जमेट्री के इसाब से अब आपको बताते हैं कि numericals में कैसे इन चीजों को relate करना चाहिए आपको co-planar का मतलब देखो नाम में ही सब कुछ लिखा हूँ है co का मतलब होता है match में same ठीक है और planar कैदो plane सही है अब इसके बाद आगी की बात plane क्या होता है एक 2D जमेट्री जैसे ये सीटों पर है ये कैदो आप plane है बात कतम plane होता है two dimensional है इतनी बात तो two dimensional होगा तो इस से अगली बात दो होगी तो मतलब दो axis होंगे 2D का तो ये मतलब होगा अगर match के साफ से चलना चाते तो xy हो जाएगा daily life के साफ से चलना चाते कैदो आपे length और breadth कैदो है आसान इस तरीके से relate क्या करो अब दो axis होंगे तो उन पर दो distance होंगे इतनी बात भी सही है अगर दो distance है तीसरा तो होगा नी समझ लेना इस बात को तीसरा होगा नी तो मतलब तीसरा 0 होगा ना होने का मतलब मतलब उसकी value 0 होगी सही है और इसी लिए कैदो coplanar के numerical में volume है ना volume को आप 0 से हो कर दो बात खतम volume किसका parallelo piped का volume of parallelo piped है इस तरीके से है आसान volume of parallelo piped को 0 से हो कर दो या फिर आपको इसी को scalar triple product भी कैद सकते हो मतल तीन वेक्टरों ने चीए है असान चीज इस तरीके से relate क्या करो ये बात आई कहां से यहां से निकल कर आती है तो वो आपकी भी चोईस है इसी को आप इस special बच्चे तभी यहां पर यह कह सकते है कि volume of a tetradron में भी तो वो था सही है ना 1 by 6 करना था अब 0 by 6 ये वाली मतलब ह तो वह ये बात जीरो है है असान तरीका तो ये coplanar का मतलब होता क्या है कि ऐसा क्या हुआ कि डिरेक्ट ये चीज जीरो पूट कर दी इस तरीके से सोचोगे symmetry के हिसाब से ये चीज़े अपने आप सीख जाओगे सही है तो इस तरीके से और daily life से भी relate कर लिया करो इन छोटी कि साबसे चलो आपके पास 4 vector हो समझे ले ना इस बात को 4 vector हो या फिर हो सकता है कि आपके पास 4 point हो च्यार point हो देखो ये तो बता था कि point से vector लिखने का तरीका किसी point से vector लिखने का तरीका I cap, J cap, K cap के respective multiply कर दो सभी को add करतो ये सारी चीज़े आपके साथ discuss हो चुकी है ठीक कि साई है किazyyan तो मतलब जिसका symbol ये भी था ना और तीन वेक्टर आहेंगे मतलब square bracket के अंदर तीन वेक्टर तो किसी एक reference माल लो चलो एक की साफसे लिख लिए मैं मतलब हमने Went एक Hab vector निकाल दिया एक Wheatrix nukald एक Eddy nukald दिया उसको zero शेओ कर देना तो इस तरह से मतला के अंदर है four points है इस तरीके सोचा करो हमें ने पता यह A, B, C, D, जो भी Pattern है बस इसके अंदर हैं बातकत one सही है तो इस तरीके से अब धोड़ा सा सोच के बताऊ यह vector direct क्यों नहीं लिखते मतलब यह vector काम के क्यों नहीं है क्योंकि यह vector होते है औरिजन से vector वेक्टर का मतला था कि directed line segment या फिर डो point से बनकर मिलता है vector आपकी बात सही है तो दूसरा point इन case में बना origin लेकिन अमे numerical में यह नहीं पता होता है कि जो origin है वो इस plane पर होगा या फिर नहीं होगा काम की बात ही है और इसी छोटी सी बात की वजह से ये डारेक्ट यूज नहीं होते हैं इन बातों को समझ लेना हाँ एक तरीका आप के पास क्या किया आप किसी भी तरीके से किसी भी तरीके से origin को वो देखो चेक करना पड़ेगा उसके लिए equation लिखने पड़ेंगी उससे numerical length थी होगा और कुछ नि हाँ तरीका वो भी सही है कि किसी तरीके से आपने origin इस plane पर show कर दिया फिर उन में से तीन काम की है वो आपकी चोई से कोई भी तीन ले सकते उन में से फिर काम क्योंगे लेकिन numerical में ये चीज आपको चेक करने पड़ेगी उस यासान तरीका एक और step थोड़ी ना आपने किसी एक को reference मानो आपकी चोई से यहाँ पर confuse मत हो ना कि आपने a ही क्यों मानना और a b vector लिखने है मतलब a से चले b तक जैसे a point है b सही है तो a से b जाना यहाँ पर तो मतलब यह चीज हाँ इसमें भी confuse मत हो ना कि आपने a b ही क्यों लिखा b यह क्यों नहीं लिखा देखो a b vector और b a vector में क्या अंतर होता है डिस्टेंस पराबर है लेकिन direction opposite हो जाएगी इसका मतलब है a से b जाना जो पहले वर्ड लिखाना वहाँ से चलना दूसरे तक यहाँ पर b से चलना एकी तरफ तो direction opposite है इसलिए minus sign आता है ठीक है यहाँ आपर minus sign आएगा वो खतम हो जाएगा कहा पर देखो a b vector और b a vector में हमें पता है minus sign आएगा लेकिन वो minus अपने आप खतम हो जाएगा right hand side में यह छोटी छोटी बात है relate करने चाहिए आपको सही है इससे हर concept आपको अपने आप असान लगने लगेगा तो इस तरीक किसी सही है तो कभी coplanar मतलब यह word मिल जाए तो 14 points द को reference मानों बचे हुए तीन तक चले जाओ जैसे a को reference मालिया एक बार b तक चलेगा एक बार c तक एक बार d तक इस चीज का यह मतलब ता तीन वेक्ट राजेंगे सही है वह आपकी चोई से जो भी reference मानना चाहते हो और scalar triple product 0 प्रूब करते ना तो coplanar यहां से भी numerical बनता है ठी तो इस चीज का यह मतलब है नाम देखो इस चीज का सबस्यासान तरीका देखो कि यह बात तो अपने आप आई थी को का मतलब same plane यहां से हम सोचना शुरू करेंगे बस अपने आप यह चीजे निकल कर रहा जाएंगे आपके सामने तो इस तरीके से सही है तो यह मतलब important point र या करो कि यह 2D geometry यह 3D है इस तरीके से तो को अमने volume का कहीं पर भी formula नहीं लिखा simply यह कहा था कि volume होता तीन distance हो की multiply तो यहां पर पता क्या हुआ है distance into distance और तीसरा 0 हो चुका है क्योंकि तीसरा distance था ही नहीं इस वजह से 0 रिजल्ट है यहां पर इस यह 0 भी आपको इस तरीक सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए thank you